यहाँ पे अब आ चुका है देखो टेम्पर डिटेक्टेड, तो देखते हैं क्या इंडिकेटर ऑफ होता है या नहीं। तो गाइज यहाँ आपको देखने को मिल रहा है move os4 के अंदर जो नया केयर मोड आ चुका है वो। अभी केयर मोड कैसे एक्टिव होता है पहले वो दिखाता हूँ, उसके बाद ओला मैप्स के बारे में बात करेंगे और भी सारे फीचर्स जो है उसके बारे में बात करेंगे। क्लोज ला के दिखाओ। तो यहाँ पे आ चुका है केयर मोड्स। अभी यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाता है, देखो ये विंटेज, इक्लिप्स और बोल्ट तो पहले ही था, और यहीं पे केयर आ जाता है जिसको आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साउंड इसका एक अपन मॉर्निंग में उठते हैं तो चिड़िया का इस तरीके का साउंड आता है ना, उस तरीके का साउंड बनाया गया है। काफ़ी अच्छा साउंड लगा मुझे अभी तक का इन चारों मोड के अंदर ही। अभी अगर आपके पास नहीं आया है move os4 का बीटा वर्जन तो आपको कैसे मिलेगा? आप इजीली अब पहले अपने स्कूटर पे जाके चेक करना। अबाउट सेक्शन के अंदर आपको ऑप्शन दिख जाता है move os beta 4 का। अगर आपने एक्सेस के लिए कहा था उनको, मतलब रजिस्टर किया था तो आपको आ चुका होगा। काफ़ी सारे लोगों को कल नाइट में आ चुका था। तो वहाँ से आपको क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सिर्फ इंस्टॉल करना है। टोटल 30 मिनट का आपका टाइम ड्यूरेशन जाएगा जिसके अंदर आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। फिर सबसे पहले ये मोड हो गया। फिर सेकंड इसके अंदर जो सबसे अच्छा फीचर मुझे लगा वो है ओला मैप का। अभी जो इनका इन हाउस मैप जो डेवलप हुआ है, जैसे यहाँ पे आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, इधर आ जाओ एक बार। ये जो ओला मैप है, ओला मैप के ऊपर यहाँ पे हम यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। एक तो दूसरी चीज़ जो ये मोबाइल एप्लीकेशन है ये भी अपडेट हो चुकी है। मोबाइल एप्लीकेशन जो अपडेट हुई है इसके अंदर जैसे अभी अपने को यहाँ से कहीं भी जाना, सर्च किया और इसको नेविगेशन को आप स्कूटर पे सेंड भी कर सकते हो, सेंड टू ola scooter. और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है मित्तल हॉस्पिटल ऑफिशियल का नेविगेशन आया हुआ है। तो नेविगेट पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप स्टार्ट नेविगेशन पे क्लिक करके आप अब इसको नेविगेट कर सकते हो। वहीं साथ के अंदर आपको अगर ये जानना है कि आपका स्कूटर कहाँ है, फाइंड माई स्कूटर के थ्रू, तो यहाँ पे आपको जैसे मैप के अंदर दिख जाता है कि स्कूटर कहाँ है। अगर आप व्हीकल से काफ़ी दूर हो तो आप ऑटोमेटिक मतलब दूसरे व्हीकल से इसके अपने ओला स्कूटर तक आ सकते हो। तो ये फाइंड माई स्कूटर का जो है वो आपको ओला मैप में ही देखने को मिलता है। देखो काफ़ी सारे कमाल कमाल के फीचर जो है move os4 के अंदर आपको देखने को मिले हैं। अभी ऐसा ही एक और कमाल का फीचर है, वो है ऑटो टर्न ऑफ इंडिकेटर, जो कि मैंने आपको बजाज चेतक के वीडियोस में दिखाया था। तो अभी ये इसमें भी आ चुका है। तो उसके लिए क्या करना होता है आपको, जैसे सेटिंग्स में आ गए, यहाँ पे ऑल सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे एक ऑप्शन है लाइट्स का। लाइट्स के अंदर यहाँ पे आपको जैसे टेक मी होम लाइट है वो उसके बारे में भी आगे बात करता हूँ। जैसे ऑटो टर्न ऑफ इंडिकेटर ये ऑफ होगा तो इसको ऑन कर देना। अभी मैं आपको इसका एक डेमो देता हूँ। जैसे अभी मैं यहाँ पे राइड कर रहा हूँ, इंडिकेटर दे देता हूँ आपके सामने ही ये वाला। अभी ये इंडिकेटर आपके सामने दिख रहा है, ऑन है। अभी अगर मैं यहाँ पे ही मोड़ देता हूँ गाड़ी को तो देखते हैं क्या इंडिकेटर ऑफ होता है या नहीं। तो देख सकते हो आप इंडिकेटर ऑफ हो चुका है। तो ये एक फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है ऑटो टर्न ऑफ इंडिकेटर का। जैसे कार के अंदर होता है वैसा ही फीचर अब इसमें आ चुका है। फिर है जीरो कॉस्टिंग रीजन। तो अगर रीजन के अंदर यहाँ पे जाके देखोगे तो एक और रीजन का मोड आ चुका है ऑल सेटिंग्स पे, यहाँ पे राइडिंग पे। तो यहाँ पे अब आप ऑफ भी कर सकते हो, लो डिफॉल्ट या हाई रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद आ जाता है ये फॉल्ट डिटेक्शन का। अब फॉल्ट डिटेक्शन क्या है, जैसे अभी अपन ने लॉक कर दी, गाड़ी लॉक है। अब यहाँ पे अगर कोई गाड़ी को हिलाने की कोशिश करता है तो देखते हैं क्या ये टेम्पर डिटेक्ट करता है या नहीं।
तो देखो इधर आओ, एक बार दिखाओ, यहाँ पे अब आ चुका है देखो टेम्पर डिटेक्टेड। तो ये भी काफ़ी कमाल का फीचर है कि अब कोई भी गाड़ी को हिलाने की कोशिश करेगा, उठाने की कोशिश करेगा तो यहाँ पे टेम्पर डिटेक्ट आ जाएगा। फिर यहाँ से आप जाके अनलॉक पर क्लिक करके अनलॉक कर सकते हो, ठीक है। अभी अनलॉक करोगे जब तक ये साउंड होता रहेगा। और सेम चीज़ आपके मोबाइल पे भी आ जाती है, जैसे कोई टेम्पर डिटेक्ट होता है तो यहाँ पे आपको नेविगेट कर देंगे, मतलब नोटिफिकेशन आ जाएगा। और जैसे डीएक्टिवेट करोगे आप तो डीएक्टिवेट का भी आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाएगा। और यहाँ पर अब आपको हिल होल्ड के अंदर जो है ना एक ऑप्शन और मिलता है कि अब आप डाउनफॉल में जाओगे ना तब भी आपको हिल होल्ड का ऑप्शन मिलेगा कि मतलब जैसे एथर ने पहले जो अनाउंस किया था ना, अभी एथर का जो आ रखा है, जैसे आप डाउन में जा रहे हो, आपने ब्रेक लगा दिया तो वो आगे नहीं जाएगी जब तक आप वापस ब्रेक नहीं दबा देते, या फिर लीवर मतलब दोनों चीज़ें एक साथ नहीं दबाते हो। सेम हिल होल्ड वाला जो फीचर है वो डाउनफॉल में भी काम करेगा। अभी ऑल सेटिंग्स में जाके मैं आपको और भी काफ़ी सारे जो ऑप्शन है वो दिखा देता हूँ। जैसे लाइट्स के अंदर हम आते हैं तो लाइट्स में अब आपको टेक मी होम लाइट्स भी दिखेगी, जो कि आपके स्कूटर लॉक होने के 30 सेकंड तक यहाँ पे ऑन रहेगी, जिसमें सारी लाइट्स आपको 30 सेकंड तक ऑन देखने को मिलेगी। अभी हम क्लिक करते हैं तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे अभी हम लॉक कर देते हैं, ये लॉक कर दिया। अब लॉक करने के बाद आप देखोगे तो लाइट्स ऑन है, तो ये 30 सेकंड तक लाइट्स ऑन रहेगी और उसके बाद ऑफ होगी। तो गाइज़ ये तो हो गए जो स्कूटर के अंदर आपको फंक्शन देखने को मिलते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर भी कुछ फंक्शन आपको यहाँ पे शोकेस किए गए हैं। तो मोबाइल एप्लीकेशन पे आ जाओ, तो ये न्यू वाली मोबाइल एप्लीकेशन है जो अपडेटेड है। अभी यहाँ पे आपको स्कूटर्स पे जाओगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, जैसे प्रॉक्सिमिटी अनलॉक जो पहले ही था उसको आप प्रॉक्सिमिटी अनलॉक को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। कितने लोग प्रॉक्सिमिटी अनलॉक यूज़ कर रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताना। फिर है स्कूटर एक्सेस। अभी जैसे मैंने स्कूटर एक्सेस दे रखा है खुद को और एक मेरे ब्रदर को, तो जैसे अभिषेक पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अभिषेक की जो भी ऑप्शन है वो सारे आ जाएंगे कि आपको स्पोर्ट मोड इनको ऑन रखना है या नहीं। अगर ऑफ कर देंगे तो अब जब भी अभिषेक राइड करेगा तो यहाँ पे स्पोर्ट मोड एक्टिव होगा ही नहीं, चाहे वो कितनी बार भी इस मोड बटन को दबा दे। फिर उसके बाद जी ऑफ टाइम फेंस का ऑप्शन है, जिसमें हम यहाँ पे टाइम लिमिट सेट कर सकते हैं, किस डेट पे कितने टाइम के लिए उनको स्कूटर का एक्सेस देना है। तो ये ऑफिशियल जो जो ऑफिस पर्पज़ से यूज़ करता है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। फिर और आपको दिखाऊं तो यहाँ पे राइड जनरल है, जहाँ पे आपको राइडिंग के बारे में बताया जाता है कि आपने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, कितने रुपये बचा लिए हैं, सी ओ टी अवॉइड्स कितना किया है, रीजन से कितना आपने किलोमीटर जनरेट किया है, तो 312 किलोमीटर हमने अभी तक जनरेट किया है। या आपके एनर्जी इनहाइट्स है, तो एनर्जी इनहाइट्स में आपको दिखाने को मिलेगा कि आप किस मोड के ऊपर ज़्यादा चलाते हो। तो हम चलाते हैं नॉर्मल मोड पे 98%, 2% चलाते हैं स्पोर्ट मोड पे। चार्जिंग इनहाइट्स भी दिखाएगा कि आपने होम पे कितनी बार चार्ज किया है, हाइपर पे कितनी बार चार्ज किया है। और उसके बाद राइडिंग हिस्ट्री भी आएगी जो कि आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगी, इस पर अभी सिर्फ कमिंग सून आ रहा है। फिर आता है कॉन्सर्ट मोड। तो कॉन्सर्ट मोड में क्या है कि आप अपनी कॉन्सर्ट को है ना यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो। आपने कॉन्सर्ट मोड क्रिएट कर दिया, सारे वाईफाई कनेक्ट होंगे सारे स्कूटर्स के, और सबके स्कूटर एक साथ एक ही साउंड पे प्ले करेंगे तो एक जो माहौल बनेगा ना सच में कमाल का होने वाला है। तो गाइज ये थे move OS 4 beta version के सारे फीचर्स जो कि मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अब जिनके पास ola s1 Pro है उनको हिल होल्ड वाले फीचर्स भी देखने को मिलेंगे, इको मोड पे क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिलेगा। तो आपके पास कौन सा स्कूटर है, क्या आपको ओला की तरफ से आने वाला move OS 4 beta version मिला या नहीं, कमेंट में जरूर बताना। और इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलता है आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.